राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ रमा एकादशी 2023 में कब है, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि क्या होगी। बंधुओं, रमा एकादशी जो कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की ग्यारस तिथि को आती है, इस बार 2023 में कब है? बंधुओं, कार्तिक मास में आने वाली दोनों ही एकादशी भगवान विष्णु को बहुत प्रिय हैं। कार्तिक महीने में भगवान शिव की पूजा उपासना का भी बहुत महत्व है। हर साल कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को रमा एकादशी मनाई जाती है। इस दौरान श्री हरि की विधिवत पूजा उपासना की जाती है। इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूरी हो जाती हैं और साधक के सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। बंधुओं, 2023 में एकादशी कब है? बंधुओं, 2023 में एकादशी 8 नवंबर को सुबह आठ बजकर तेईस मिनट पर प्रारंभ होगी और 9 नवंबर को दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। लेकिन 8 नवंबर को दसवीं तिथि रहने के कारण इस बार 9 नवंबर को ही एकादशी मनाई जाएगी। बंधुओं, एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठें, मन में भगवान विष्णु का स्मरण करें, स्नान आदि के बाद साफ सुथरे वस्त्र पहने, मंदिर की सफाई करें और भगवान विष्णु के समक्ष खड़े होकर व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु की षोडश उपचार पूजा करें। भगवान को फल, फूल, धूप, दीप नैवेद्य अर्पित करें और तुलसी दल अर्पित करें। भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से करें। विष्णु चालीसा पढ़ें या सुने। एकादशी व्रत की कथा सुने या फिर पढ़ें और फिर भगवान विष्णु की आरती करें और भोग लगाएं। सारा दिन भगवान विष्णु के नाम जाप में बिताएं, रात्रि जागरण करें। बंधुओं, रमा एकादशी के उपाय क्या हैं जिन्हें करने से माँ लक्ष्मी सुख समृद्धि प्रदान करती हैं। बंधुओं, यदि आप चाहते हैं कि आपको धन लाभ हो तो रमा एकादशी के दिन तुलसी की मंजरी तोड़कर घर की तिजोरी और पर्स में रख लें। कहा जाता है इससे धन की तंगी दूर हो जाती है और घर में बरकत होती है। सुख समृद्धि के लिए रमा एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में शालिग्राम को स्थापित करें और उनकी विधि विधान से पूजा करें। कहा जाता है ऐसा करने से धन दौलत में वृद्धि होती है। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूलें। धन्यवाद।